अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं माहिरा और आप देख रहे हैं Indian Zaika. आज मेरी मम्मी बना रही है hyderabadi सिंपल chicken dum biryani. इसको बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए सीखते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Hyderabadi सिंपल chicken dum biryani बनाने के लिए एक पतीली लेंगे। एक किलो chicken लिया है। आधा छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे। एक बड़ा चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। एक बड़ा चम्मच कश्मीरी मिर्च डालेंगे। इससे बिरयानी का कलर अच्छा आएगा। आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर डालेंगे। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। एक बड़ा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक नींबू का जूस डालेंगे। 200 ग्राम दही डालेंगे। एक छोटी प्लेट फ्राई किया हुआ प्याज डालेंगे। चार प्याज को बारीक काट कर पहले ही फ्राई कर लिया था। एक कप तेल डालेंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा धनिया पत्ता और पुदीना डालेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। एक घंटे के लिए ढककर रख देंगे। अब चलिए चावल को उबाल लेते हैं। इसके लिए एक पतीली लेंगे, दो लीटर पानी डालेंगे, तीन छोटी इलायची डालेंगे, चार लौंग डालेंगे, दो स्टार फूल डालेंगे, छः से आठ काली मिर्च डालेंगे, चार से पाँच दालचीनी के टुकड़े डालेंगे, दो बड़ी इलायची डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काला ज़ीरा डालेंगे, एक बड़ा चम्मच नमक डालेंगे, एक नींबू का जूस डालेंगे, एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, एक उबाल आने तक ढक देंगे। ये देखिए पानी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें एक किलो चावल डालेंगे। चावल को हमने पहले ही धो लिया था और एक घंटे के लिए पानी में रख दिया था। अब चावल को 70 परसेंट तक पकाएंगे, बाकी 30 परसेंट chicken के साथ पकाएंगे।
ये देखिए, चावल 70 परसेंट पक चुका है। अब हम चावल को छान लेंगे। अब हम मसाले के ऊपर चावल की तह लगाएंगे। थोड़ा सा फ्राई किया हुआ प्याज डालेंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा बिरयानी मसाला डालेंगे। जिस तेल में हमने प्याज को फ्राई किया था उसी में से एक कप तेल डालेंगे, तीन बड़ा चम्मच घी डालेंगे। घी डालने से बिरयानी बहुत ही जायकेदार बनेगी। थोड़ा सा फूड कलर और केसर डालेंगे। एक कप दूध में थोड़ा सा फूड कलर और थोड़ा सा केसर डालकर घोल लिया था। दो से तीन ड्रॉप रोज़ वाटर डालेंगे। अब हम इसको एक मोटे कपड़े से कवर करके ढक देंगे। आप साइड से आटा भी लगा सकते हैं और इसके ऊपर से कोई वज़नी सामान रख देंगे। पाँच मिनट तक फुल फ्लेम पे पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद नीचे तवा रखकर पंद्रह से बीस मिनट तक लो फ्लेम पे दम पे रख देंगे। ये देखिए, बीस मिनट हो चुके हैं। अब हम लीड ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, hyderabadi Chicken dum biryani तैयार है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।